हेलो दोस्तों, PM SHORTS and VLOG में आप सभी का स्वागत है। आशा करते कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो आज हम जानेंगे सकट चौथ कब है, जिसे तिलुआ भी कहते हैं, तो ये कब पड़ रहा है और इसकी पूजा के मुहूर्त, शुभ मुहूर्त क्या है। तो आइए हम जानते हैं इसके बारे में। सनातन धर्म में सकट चौथ का व्रत खास महत्व है। इस दिन महिलाएं भक्ति भाव से व्रत रखती हैं और भगवान गणेश की पूजा अर्चना करती हैं। साल 2023 में सकट चौथ का व्रत 10 जनवरी को पड़ रहा है। ऐसे में इस दिन व्रत रखकर भगवान गणेश की पूजा करने से सभी प्रकार के संकटों का नाश होता है। हिंदू धार्मिक मान्यता में किसी भी पूजा पाठ में सबसे पहले भगवान गणेश का आह्वान किया जाता है, इसके बाद ही किसी दूसरे देवी देवताओं का आह्वान किया जाता है। आइए जानते हैं नए साल 2023 में सकट चौथ कब रखा जाएगा और इसका शुभ मुहूर्त पूजा विधि क्या है। माघ माह की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को 10 जनवरी 2023 को दोपहर बारह बजकर नौ मिनट पर प्रारंभ हो, होगी, जो 11 जनवरी दोपहर दो बजकर इकतीस मिनट पर समाप्त होगी। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार सकट चौथ 2023 का व्रत 10 जनवरी मंगलवार को रखा जाएगा। इस दिन चंद्रोदय का समय रात्रि आठ बजकर इकतालीस मिनट पर रहेगा। जय श्री गणेश। सकट चौथ की पूजा विधि। तो हमारे यहाँ आज के दिन सकट माता की पूजा की जाती है। अनेक प्रकार के पकवान बनते हैं। तिल के लावा के लड्डू बनाए जाते हैं। स्त्रियां पूरे दिन निर्जला व्रत करती हैं। शाम को पूजा करके फलाहार करती हैं। पाठे पर घी के चार पुतले बनाए जाते हैं, उन्हीं की पूजा होती है। पूजा में चार कच्ची, चार पक्की शकरकंदे, चार तिल के लड्डू, पूरी, आंसे, सुपारी, धूप चढ़ाई जाती है। तिल को भूनकर गुड़ के साथ कूटकर बकरा बनाया जाता है। कहीं कहीं लाई का या अरिया चावल का भी बकरा बनाती हैं। पूजा के बाद तिल के बने बकरे को लड़के काटती हैं। सबको इसी का प्रसाद दिया जाता है। पूजा के बाद स्त्रियां कथा सुनती। तो चलिए हम आप सभी को कथा सुनाते हैं। जय श्री गणेश। सकट चौथ में चार कहानियाँ सुनाई जाती हैं और चारों कहानियाँ हम आपको सुनाएंगे। तो सबसे पहली कहानी देवरानी जिठानी की, तो वो हम आपको सुनाते हैं। तो एक देवरानी जिठानी थी। जिठानी अमीर थी, उसका परिवार बहुत ही बड़ा भरा पूरा था। देवरानी गरीब थी, इतनी गरीब कि जेठानी की सेवा टहल करके गुजारा करती थी। जो कुछ चूनी चोकर मिल जाता उससे अपनी झोपड़ी में आकर पका कर खा लेती। फूटे घड़े से पानी पीकर टूटी चारपाई पर सो जाती। सुबह उठकर फिर जेठानी की सेवा करने चली जाती। साल भर का त्यौहार आया, देवरानी भूखी प्यासी जेठानी की टहल करती रही। रात को जब आने लगी तो और दिनों की तरह चूनी चोकर भी नहीं दिया। खाली हाथ झोपड़ी में आई। खेत से बथुआ तोड़ लाई। थोड़े से चावल के कन ढूंढ कर इकट्ठे किए, कन के लड्डू बनाए, बथुआ बनाकर खा लिया। रात को सकट माता आई, टटिया की ओर खड़ी होकर बोली, ब्राह्मणी ब्राह्मणी खोलो किवाड़ा। देवरानी बोली, चली आओ माता, किवाड़ कहाँ है? भीतर आते सकट माता ने बड़ी भूख लगी लगी है। देवरानी ने कहा, माता जो कुछ दिया है खाओ। कन के लड्डू और बथुआ के धोंधा आगे रख दिया। जब माता छक कर खा चुकी तो बोली, पानी तो पिलाओ। देवरानी फूटी गगरी लेकर आई। पानी पीकर सकट माता सोने की इच्छा की उस उसने टूटी खाट बता दी। थोड़ी देर में सोने के बाद सकट माता को टट्टी लगी। उन्होंने पूछा, टट्टी कहाँ जाऊँ? देवरानी ने कहा, माता सारा घर लीपा पोता, जहाँ चाहो बैठ जाओ। सारे घर में उन्होंने टट्टी ही टट्टी कर दी। फिर अपनी पूरी तरह निपट नहीं पाई। पूछा, अब कहाँ जाऊँ? देवरानी ने कहा, मेरे सिर पर कर लो। उन्होंने उसके सिर से पाँव तक टट्टी से नहला दिया और चली गई। सुबह देवरानी उठी तो सारी झोपड़ी कंचनमय हो गई। चारों तरफ सोना ही सोना बिखरा था। जल्दी जल्दी बटोर कर रखने लगी, पर सोना चुकता ही था और वह खाते रखते रखते थक गई। इधर जब देवरानी नहीं पहुंची तो जेठानी बहुत बिगड़ने लगी। जेठानी बोली, कल त्योहार था, सारा काम पड़ा है और देवरानी जी कहीं का आता पता नहीं है। उसने अपने लड़के को भेजा और कहा, जाकर फौरन बुला लाओ। लड़के ने जो खबर दी तो जेठानी का जी धक से रह गया। दौड़ी दौड़ी पहुंची और देखा चारों तरफ सोना ही सोना पड़ा है। देवरानी से पूछा, किसको घूसा किसको मूसा? देवरानी महज सहज भाव से बोली, ना किसी को घूसा ना किसी को मूसा, यह यह सब सकट माता की कृपा है। जेठानी ने पूछा, क्या ऐसा क्या सेवा की तूने सकट माता की प्रसन्न हो गई? देवरानी बोली, मैंने तो कुछ नहीं किया, केवल कन के लड्डू बथुआ के घोंग धोंधा ही दिए खाने को। इस प्रकार उसने सब कुछ बता दिया। जेठानी घर आई और गरीबों की तरह रहने लगी। साल भर बाद जब सकट माता का त्यौहार आया तो देवरानी की भांति कन, कनक के लड्डू बनाए और बथुआ के धोंधा बनाए, टू फूटी गगरी और टूटी चारपाई रख दी और सकट माता की राह देखने लगी। सकट माता ने दरवाज़ा खटखटाया। जेठानी ने कहा, माता किवाड़ कहाँ, टटिया खोल आ जाओ। माता ने जो पिछले साल देवरानी के साथ किया वही सब किया। जेठानी ने कहा, माता जो कुछ है खाओ पियो, तुमसे कुछ छिपा तो नहीं। सकट माता ने खाया पिया टांग फैलाकर सोई और आधी रात को घर तथा जेठानी को टट्टी से नहला दिया और माता चली गई। सुबह हुई, लड़के बच्चे आए, देखा चारों तरफ गंदगी गंदगी फैली। जेठानी भी गंदगी से नहाई निकली। चलना कठिन था, सारा घर बदबू से भर गया। उन्होंने कहा, तुमने यहाँ क्या किया? जेठानी ने खिसखिसाई देवरानी को बुलाया। देवरानी आई। जेठानी ने बड़े ताने से कहा, तुमने जो कहा था वह सब कुछ किया। देवरानी ने कहा, तुमने तो बहन गरीबी का नाटक किया, तुम्हारे पास सब कुछ भरा था, इसी से सकट माता प्रसन्न हुई। गरीबी में उन्हें दया आ गई, सब कुछ दे दिया। तुमने तो मेरी नकल की थी, इसी से ऐसा हुआ है। जय माता दी। सकट माता की दूसरी कथा। एक कुम्हार था, बर्तन बनाकर आवा लगाता था तो आवा पकता ही नहीं था। रा, उसने हार मानकर राजा से कहा। राजा ने पंडितों से पूछा। पंडितों ने विचार कर कहा कि जब आवा लगाया जाए तब एक बच्चे की बलि दी जाए, तब आवा पकेगा। बच्चों की जरूरत थी और राजा का हुक्म था कि हर घर से एक बच्चा रोज बलि के लिए आए। यही क्रम जारी रहा। बहुत सारे बच्चों की बलि चढ़ गई। एक दिन सकट का दिन आया। उसी दिन कुम्हार का आवा तैयार हुआ। इस बार एक बुढ़िया के लड़के की बारी आई। लड़का लड़का अकेला था। बुढ़िया व्याकुल थी। एक ही बेटा है, वह भी सकट के दिन बिछुड़ जाएगा। दिन भर व्रत कर सकट माता ने यही क्या फल दिया, पर राजा के हुक्म के आगे कुछ बस न चल पा चल पाया। हार मानकर बुढ़िया ने अपने लड़के को बुलाया। सकट की सुपारी और दूब का बौड़ा ले, लेकर बेटे को दिया और बोली, लो बेटा, इन्हें लेकर आंवा में बैठ जाना और भगवान का नाम लेना। सकट माता चाहेंगे तो कुछ नहीं होगा। लड़का निडर होकर चला गया। कुम्हार ने जब लड़, लड़कों की तरह इसे भी आंवा में बैठा दिया और आग लगा दी। इधर बुढ़िया रात भर सकट माता के सामने प्रार्थना करती रही। जिस आंवा को पकने में कई दिन लगते थे वह सकट माता की कृपा से एक ही रात में पक गया। सुबह कुम्हार ने देखा तो आश्चर्य का ठिकाना न रहा। आंवा पक गया और बुढ़िया का लड़का सकट की सुपारी दूब का बौड़ा लिए बैठा था। सकट माता की कृपा से बेटा मिला और जब नगर के सभी बच्चे सकट माता की कृपा से जीवित हो गए। जय माता दी। सकट माता की तीसरी कथा। एक ब्राह्मण था, उससे एक ही लड़का था, बहुत गरीब था। उसका लड़का राजा के यहाँ काम करता था, पर पैसे बहुत कम मिलते थे, खाना पीना मुश्किल से चल पाता था। सकट का त्यौहार आया, ब्राह्मणी व्रत रही, घर में कुछ नहीं था। उसने अपने लड़के से कहा कि जब राजा के यहाँ से काम करके चलना तब थोड़े से तिल और गुड़ मांग लेना, जिससे हम पूजा कर लेंगे। लड़का राजा के यहाँ काम करने पहुँचा। दिन भर काम करने के बाद वह एक भंडार में घुस गया, भीतर से दरवाज़ा बंद कर लिया। वहाँ तो सारी चीज़ें भरी पड़ी थी। उसको चोरी की आदत तो थी नहीं। सोच रहा था चोरी करूँ तो कैसे करूँ, माघ का महीना चोरी जैसा भयंकर पाप कैसे करूँ। बार बार कहता, तिल चुराऊं तो पाप, गुड़ चुराऊं तो पाप, माघ का महीना क्या चुराऊं। पहरेदारों के कानों में शब्द पड़े। उन्होंने राजा को बुलाया। राजा ने सुन दरवाज़ा खटखटाया, पूछा, तुम कौन हो? लड़के ने कहा, मैं आपके यहाँ काम करता हूँ, मैं बहुत गरीब हूँ, मेरी माँ आज व्रत है, उसने कहा था कि राजा के यहाँ से थोड़ा सा तिल और गुड़ ले आना, चुरा लेना तो मैं सकट की पूजा कर लूँगी। पर मैं बहुत देर से सोच रहा हूँ, माघ का महीना, तिल चुराऊँ तो पाप, गुड़ चुराऊँ तो पाप। राजा ने कहा, मैं कैसे विश्वास करूँ कि जो तुम कह रहे हो वह सही। लड़के ने कहा, आप हमें अपने आदमी को मेरे साथ भेजकर पूछवा लीजिए। राजा ने अपना आदमी भेज घर भेजी। आदमियों ने बुढ़िया को पुकारा। बुढ़िया ने कहा, मैं बाहर नहीं आ सकती, मेरी धोती तो फटी है। आदमियों ने लौटकर राजा से कहा। राजा को दिए दया आ गई। राजा ने कहा, गाड़ियों में जितना चाहो माल लदवा लो, सब तुम्हारा है। घर जाकर माँ से कहो खूब विधि से सकट की माता की पूजा करें और सुख से जीवन व्यतीत करें। अब तुम्हें चोरी करने की जरूरत नहीं है। बुढ़िया ने लड़ बुढ़िया के लड़के ने राजा की जय जय जयकार की और सामान से खूब लद फंद कर घर आया। बुढ़िया ने पूजा की और सुख पूर्वक जीवन व्यतीत करने लगे। जय माता दी, जय सकट माता की। सकट माता की चौथी कहानी। एक राजा था, उसके कोई संतान नहीं थी। वह बहुत दुखी रहता था। एक दिन राजा अपने घर के दरवाजे पर बैठा, उधर से एक भगनी निकली तो उसने दूसरी औरतों से कहा, आज सुबह से निर्वसनी राजा का मुंह देखा है, देखो दिन कैसे बीतता है। राजा ने यह बात सुन ली और वह महल में आकर चुपचाप लेट गया। सभी रानियां आई और राजा से बोली, राजा उठिए, खाना खाइए। पर राजा ना उठा। उसने कहा, मेरा इतना बड़ा राज, इतनी रानियां, पर बिना पुत्र के एक एक भगनी मुझे बातें कह गई। महल में सभी लोग दुखी हो गए और छोटी रानी की दासी बड़ी चालाक थी। उसने छोटी रानी से कहा, राजा बहुत दुखी हैं, हम जो कुछ कहती हैं तुम चुपचाप करती जाओ, राजा का दुख दूर हो जाएगा। उसने जाकर राजा से कहा, राजा उठिए, भोजन करिए, छोटी रानी गर्भवती है। राजा बड़ा खुश हुआ और उठकर खाना खाया और नौ महीने तक पुत्र होने का इंतजार करने लगा। एक दिन दासी ने कमरे में चारों तरफ पर्दे बांधे और राजा से बोली, पुत्र हुआ है। राजा ने खूब उत्सव मनाया, खूब धन बांटा। दासी से बोला, मुझे पुत्र दिखाओ। दासी ने कहा, उसके गुण खराब है, पसंद में देख लेना। छोटी रानी बहुत दुखी थी। उसने दासी से कहा, जब राजा को तुम्हारे झूठ का पता चलेगा तो तुमको भी मरवा देगा और मुझको भी। दासी ने कहा, रानी देखते जाइए। जब पसनी आए का समय आया तो राजा ने कहा, दासी अब तुम अब तो मुँह दिखाओ। दासी ने कहा, राजा अब मुंडन में देखना। राजा मान गया। अब मुंडन का भी समय आ गया। खूब धूमधाम से तैयारी हुई। राजा ने फिर दासी से कहा, अब तो दिखाओ। दासी ने कहा, अब राजा सीधे ब्याह में देखना। राजा गुस्सा होने लगे तो दासी बोली, हाय क्या ग्रह खराब थे तभी नहीं दिखाया। आपका लड़का है, कुछ ही दिन की बात है, ब्याह में देख लेना। छोटी रानी दुखी रहने लगी। सोलह साल बाद राजा के यहाँ शादी शादियाँ आने लगी। राजा ने दासी से कहा, अब हम राजकुमार की शादी करेंगे। दासी ने कहा, शादी पक्की करिए, मैं भी राजकुमार के साथ डोले पर चलूँगी। शादी तय हो गई। बारात सजने लगी। राजा बोला, दासी अब तो राजकुमार को दिखाओ। दासी बोली, द्वारचार में देखना। राजा फिर चुप हो गए। दासी ने एक बड़ी थाली में में तिल और गुड़ मिलाकर एक लड़का लिटाया, उसको ढककर डोली में में बैठाकर बारात चल दी। छोटी रानी दुखी से बार बार बेहोश हो जाती थी और कहती थी, यह दासी राजा की बेइज्जती करेगी। बारात चली जा रही थी। लोग थक कर एक जगह विश्राम करने लगे। दासी का डोला एक पीपल के चबूतरे पर रख दिया। दासी नहाने तालाब में चली गई। उसी पेड़ के नीचे सकट देवी बैठी थी। सकट देवी ने देखा डोले के आसपास चींटी लगी हैं और आ जा रही हैं। उन्होंने डोला खोलकर देखा, थाली में तिल गुड़ निकल कर खा खाया और सकट देवी को बहुत अच्छा लगा। मीठा मीठा धीरे धीरे देवी ने सब गुड़ तिल खा लिया। अब थाली खाली। दासी नहाकर लौटी और तब देखा सकट देवी बैठी और थाली खाली है। अब क्या था, दासी सकट माता के पैर पकड़कर जोर जोर से रोने लगी। बोली, मेरा बेटा लिया है, मेरा बेटा दो। थाली में मेरा बेटा पड़ा हुआ था, उसको तुमने खाया है। अब मुझे मेरा बेटा दिलाओ, तभी मैं पैर छोड़ूँगी। सकट माता बड़े संकट में फंस गई। उन्होंने कहा, अच्छा पैर छोड़ो, बेटा ले लो। सोलह साल का सुंदर कुंवर सकट देवी ने दे दिया। जब दासी बहुत प्रसन्न हुई। बारात दरवाजे पहुँची। राजा ने कहा, दासी अब तो समय आ गया, राजकुमार को दिखाओ। दासी ने पालकी से पर्दा हटा दिया। रा, राजा राजकुमार को देखकर दंग रह गए और बोले, इतना सुंदर था, इसीलिए तो तुमने मुझे दिखाया नहीं।
धूमधाम से शादी की। जब बारात वापस आई, छोटी रानी दुखी से बेहोश पड़ी थी, जाने क्या हुआ होगा। जब बारात दरवाजे पर आई तब दासी दौड़कर आई और छोटी रानी से बोली, राजकुमार और बहू का परीक्षण करो चल के। रानी लड़के और बहू को देखकर फूली न समाई। दासी ने कहा, रानी हम सवा पसेरी का लड़का बनाकर ले गई थी, तुम सवा मन का तिल गुड़ बनाकर सबको प्रसाद बांटो। सकट माता की कृपा से तुम्हें पुत्र मिला है। जय माता दी। आशा करते हैं कि आप सभी को सकट पूजा की विधि और पूजा की कथा पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जय माता दी, जय श्री गणेश।